ट्रेनों की मालिक तो सरकार होती है, आज तक आपने यही सुना होगा। लेकिन पंजाब के लुधियाना में Sampuran Singh नाम का एक किसान है जिसकी खुद की एक ट्रेन है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आखिर उसने ये ट्रेन खरीदी कैसे? दरअसल ये बात है साल 2007 की, जब रेलवे ने इस किसान की मर्जी के बिना उसकी जमीन पर रेलवे ट्रैक बिछा दिया और उस किसान को मुआवजा तक नहीं दिया। खुद की जमीन हाथ से निकलती देख जब उसने रेलवे के खिलाफ कोर्ट में केस किया तो पांच साल बाद कोर्ट ने रेलवे को किसान को एक करोड़ रुपए मुआवजा देने का आदेश दिया।
पैसा ही पैसा होगा।
लेकिन फिर भी रेलवे ने किसान को मुआवजा नहीं दिया, जिसके बाद साल 2015 में कोर्ट ने उस रेलवे ट्रैक से जाने वाली swarna shatabdi express को ही जब्त करने का आदेश दे दिया और उस किसान को ही उस ट्रेन का मालिक बना दिया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
हालांकि अभी भी यह मामला कोर्ट में चल रहा है, लेकिन कोर्ट ने रेलवे की गलती पर जैसे को तैसा जवाब दिया। गाइस, इस घटना को जान के आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे अमेजिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।